Bigg Boss के घर में आखिरकार दूसरे ही दिन क्यों हुई निमृत इतनी ज्यादा इमोशनल? क्या रही वो बात जिसने निमृत को रोने पर मजबूर कर दिया? चलिए आइए दोस्तों बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि निमृत के कंधों पर bigg boss के घर में एंट्री लेते साथ ही एक बड़ी जिम्मेदारी आ गई थी। वो घर की पहली कैप्टन बन गई और देखा जाए तो इस बार bigg boss भी कैप्टनसी को लेकर काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं और स्ट्रिक्ट हैं। वो नहीं चाहते कि ऐसे ही इम्यूनिटी किसी को मिल जाए। और दूसरी तरफ ये परेशानी अलग है कि सबको कैसे हैंडल किया जाए, किस तरीके से काम आगे बढ़ाया जाए कि कोई गलती भी ना करे। और दूसरी तरफ अर्चना जो है लगातार निमृत के राहों में कांटे बिछाने में लगी हुई है। अर्चना पूरे तरीके से अपनी गेम खेल रही है और लगातार निमृत से भिड़ती नजर आ रही है। इसी बीच जो है अर्चना को एक task मिला जहां पर उनसे ये कहा गया कि जो उन्हें घर में सबसे बुरा लग रहा है उसके माथे पर जाकर बेकार लिख दो। और अर्चना ने वही किया जो उन्हें करना था, जिसमें उन्हें खुशी मिलती। वो गई और उन्होंने निमृत के माथे पर बेकार लिख दिया। अब दोस्तों कोई आपके माथे पर आकर बेकार लिख दे तो आपको कैसा लगेगा? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही निमृत ने भी रिएक्ट किया। उनका बहुत ही बुरे तरीके से दिल टूटा क्योंकि वो अर्चना को बिल्कुल भी हर्ट नहीं करना चाहती थी। उनका इंटेंशन बहुत ही अलग था, लेकिन अर्चना जो है सिर्फ उनसे भिड़ना चाहती है, ये हम साफ तौर पर देख सकते हैं। और इसी बात ने निमृत को रुला दिया। तो हम तो यही कहेंगे कि स्टे स्ट्रांग निमृत, क्योंकि अभी सफ़र बहुत लंबा है और इस तरीके के रोड़े अड़ाने वाले कंटेस्टेंट्स घर में बहुत ज़्यादा हैं। दोस्तों आपको क्या कुछ है इस बारे में कहना, कमेंट्स में ज़रूर बताइए।